क्या 2024 आईपीएल के लिए Delhi Capitals को ढूंढना होगा नया कप्तान? अब डीसी के कैप्टन यानी कि Rishabh Pant की अगर बात करें तो पिछले साल जब उनका सड़क हादसा हुआ था उसके बाद वो IPL 2023 के लिए Delhi Capitals की टीम का हिस्सा नहीं हो पाए थे और उनकी गैर मौजूदगी में डीसी की कप्तानी की थी ऑस्ट्रेलिया के दिग्गज बल्लेबाज यानी कि डेविड वार्नर ने। लेकिन इस साल की शुरुआत से पहले एक बड़ा अपडेट आया जिसमें डीसी मैनेजमेंट की ओर से एक बड़ा अपडेट आया जिसमें पता चला कि अब Rishabh Pant IPL 2024 के लिए डीसी की कप्तानी करते हुए नजर आएंगे और वो पूरी तरह से फिट हो जाएंगे IPL 2024 में हिस्सा लेने के लिए। लेकिन अब डीसी के हेड कोच यानी कि Ricky Ponting का एक बड़ा स्टेटमेंट सामने आया जिसमें उन्होंने कहा कि Rishabh Pant को पूरी उम्मीद है कि वो IPL 2024 खेलने के लिए फिट हो जाएंगे, लेकिन अभी भी इस बात पर संशय बना हुआ है कि क्या वो डीसी की कप्तानी कर पाएंगे और क्या वो Delhi Capitals के लिए विकेट कीपिंग की भूमिका में नजर आ पाएंगे। अब इस बात से साफ तौर पर यह संकेत मिलते हैं कि अभी भी Rishabh Pant ने अपनी पूरी फिटनेस गेन नहीं की है और इस स्थिति में Delhi Capitals को आने वाले सीजन के लिए एक नया कप्तान और एक नया विकेट कीपर ढूंढना होगा। अब अगर Rishabh Pant की बात की जाए तो उनकी गैर मौजूदगी में जहां Delhi Capitals की कप्तानी की थी डेविड वार्नर ने, जबकि विकेट कीपिंग की भूमिका में नजर आए थे अभिषेक पोरल। लेकिन इस साल Delhi Capitals ने उनकी जगह फिल करने के लिए 7 करोड़ और 20 लाख की एक बड़ी रकम देकर झारखंड के विकेट कीपर बल्लेबाज कुमार कुशाग्र को अपनी टीम में शामिल किया है। तो अब उम्मीद है कि Rishabh Pant अगर विकेट कीपिंग करने के लिए फिट नहीं होते हैं तो उनकी जगह टीम में लेंगे कुमार कुशाग्र। इसके अलावा अगर Delhi Capitals की कप्तानी की बात की जाए तो वो या तो एक बार फिर डेविड वार्नर हो सकते हैं जिन्होंने पिछले साल भी Delhi Capitals की कप्तानी की थी, लेकिन उनकी कप्तानी में Delhi Capitals का प्रदर्शन काफी ज्यादा निराशाजनक रहा था और डीसी की टीम पॉइंट्स टेबल में 9वें स्थान पर रही थी। ऐसे में अगर दूसरे विकल्प की बात करें तो वो हो सकते हैं अक्षर पटेल, जिन्होंने पिछले साल Delhi Capitals के लिए वाइस कैप्टन की भूमिका निभाई थी। और अगर अक्षर पटेल की बात करें तो पिछले कुछ समय से वो लगातार इंडियन टीम के लिए खेलते हुए नजर आए हैं और अब उन्हें काफी ज्यादा एक्सपीरियंस है कि वो Delhi Capitals के कप्तान बनाने के लिए भी एक बहुत अच्छे विकल्प साबित हो सकते हैं। लेकिन डेफिनेटली Rishabh Pant को रिप्लेस करना as a batsman, as a wicket keeper और एज अ कैप्टन किसी भी प्लेयर के लिए आसान बात नहीं होगी। ऐसे में देखने वाली बात होगी कि क्या Rishabh Pant आने वाले सीजन में एज अ इंपैक्ट प्लेयर खेलेंगे, पूरी तरह से फिट हो जाएंगे या फिर वो मैदान पर तो उतरेंगे लेकिन विकेट कीपिंग की भूमिका में नजर नहीं आएंगे। अब इस बारे में आपकी क्या राय है और Ricky Ponting के स्टेटमेंट के बाद आपको क्या लगता है, अगर Rishabh Pant पूरी तरह से फिट नहीं हो पाते हैं तो उनकी जगह डीसी टीम का कैप्टन कौन बन सकता है, कौन उनकी जगह विकेट कीपिंग कर सकता है? अब आपकी इस बारे में क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी ही वीडियोस के लिए क्रिकेट ज्ञान को फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें।